Then आपका अकाउंट जो है यहाँ पे बन चुका है। रुकिए, आपने अभी भागना नहीं है, आपको बताऊंगी सिक्योर कैसे करना है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग ठीक होंगे। सो गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपनी ट्रॉन का जो वॉलेट है उसका हम अपना अकाउंट कैसे बना सकते हैं, ट्रॉन का जो अकाउंट है वो कैसे बना सकते हैं और किस तरह उसे सेफ एंड सिक्योर कर सकते हैं। सो गाइस, वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपने वीडियो को पूरा नहीं देखा तो आप लोगों को बिल्कुल भी समझ नहीं आएगी। तो लोग बहुत बड़ी बड़ी मतलब वीडियोस में हमें बताते हैं कि हम किस तरह अकाउंट बना सकते हैं और 10-15 मिनट की वो वीडियो होती है, लेकिन इस वीडियो को हम बहुत ही जल्द और बहुत ही शॉर्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले गाइस आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले क्या करना है, इसकी वेबसाइट पे नहीं जाना। आप लोगों को मैं रिकमेंड करूँगी, मैं यहाँ पे आपको नीचे एक लिंक दूंगी, तो आपने उसके ज़रिए इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने जस्ट इस पर क्लिक करना है। अब जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे then आप लोगों के पास कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। तो यहाँ से आप इसके बारे में रीड भी कर सकते हैं। एंड then आपने क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। एंड then आपने सबसे नीचे जाना है और एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। एंड then यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने अपना नेम ऐड कर देना है। सो गाइस, जैसे ही आप नेम कर लेंगे उसके बाद आपने नेक्स्ट पे कर देना है और यहाँ पे आपने जस्ट अपना सिंपल सा पासवर्ड जो है वो सेट कर लेना है। जैसे कि मैंने पहले ही लिख के रखा था, तो आप भी अपना पहले ही लिख लीजिएगा, जिसमें आप लोगों को बता दूं कि आप अपना पासवर्ड कैसे सेट कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने पासवर्ड जब सेट करना है तो उसका वन अपर केस लेटर, यानी कि मतलब अल्फ़ाबेट जो जिसे हम ABC कहते हैं, तो उसका एक बड़ा लेटर, जैसे कि अगर आपका नाम जैसे कि मेरा नाम अनाया है तो उसका जो पहला ए है मैंने उसे बड़ा लिखना है, ठीक है ना गाइस। तो उसके बाद जो है वन लोअर केस, जैसे कि अनाया के बाद ए के बाद एन आता है तो एन मैंने छोटा लिखना है। आपने भी अपने नेम का जो भी आपने पासवर्ड लिखना है उसका दूसरा जो हिस्सा है वो आपने छोटा लिखना है। एंड then तीसरा आ जाता है, उसमें आपने नंबर लिखना है जिसे हम 1 2 3 4 5 कहते हैं, तो आपने उससे लिखना है, उसे मतलब एक या दो जो नंबर आपने ऐड करने हैं। Then आपने एटलीस्ट 8 करैक्टर, यानी कि आपका जो पासवर्ड है उसके 8 कम से कम जो है वो 8 जो है एटलीस्ट, मतलब जो 8 तक है 8 इन से होने चाहिए आपके अकाउंट मतलब पासवर्ड में। जैसे कि आप कुछ भी लिखेंगे, जैसे कि अनाया फातिमा, तो इसमें 10-12 आ जाते हैं। तो आपने इसी तरह अपना अकाउंट जब भी आपने पासवर्ड लिखना है तो इतने जो है वो करैक्टर होने चाहिए, तो आपका जो पासवर्ड है वो हो जाएगा। तो उसके बाद मैं आपको डिस्क्रिप्शन में रेकमेंड करूँगी कि आप पासवर्ड जो है वो कैसा लगा सकते हैं, ठीक है ना गाइस। तो ठीक है, उसके बाद आपने क्या करना है, आपने सिंपली यहाँ पे आपने हमने पासवर्ड तो दे दिया, आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो then आपने अपना जो पासवर्ड लगाया था वो आपने बोलना नहीं है, आपने दोबारा यहाँ पे देके कंफर्म पे कर देना है। तो अब जो है हमारा जो है पासवर्ड यहाँ पे सेट हो चुका है। तो then आपने क्या करना है, आपने बैकअप टू now पे क्लिक करना है। एंड then आपने यहाँ पे अगर आप अपना मतलब बैकअप लेना चाहते हैं, मिसाल के तौर पे आप अपना अकाउंट जो है अभी बना लेते हैं और बाद में आप भूल जाते हैं, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे बैकअप now पे क्लिक करना है। तो अपने बैकअप जो है वो पहले ही सेट कर लेना है। Please do not take a screenshot, तो यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते। ओके गाइज, तो जितने भी shock, flag, use, certain, auction, Olympic, artist, तो जितने भी ये 10-12 करेक्टर होते हैं, ये जो है आपने यकीन से इसे लिख के अपने पास रख लेना है अपने मोबाइल डिवाइस में या फिर कहीं पे भी। अगर आप इसे नहीं लिख के रखेंगे तो इसका नुकसान ये होगा कि आप नेक्स्ट जो स्टेप है वो कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ से जल्दी से मैं इससे 12 स्टेप को लिख लेती हूँ और उसके बाद मैं बताती हूँ आपने कैसे जो है इन्हें करना है। सो गाइस, जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा था कि ये जो 12 जो स्टेप हैं ये जो हमारे पास आए हैं बैकअप कोड, तो हमने ये लिख के रख लेने हैं। तो जैसे ही मैंने लिख ली है, अब हमने क्या करना है, I have saved it securely, तो आपने इस पर क्लिक करना है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि 10 नंबर पे आपके क्या लिखा हुआ, तो आपने क्या करना है, आपने सिंपली, क्योंकि आपने जो है तरतीब वाइज लिखने हैं, तो इसी हिसाब से आपने क्या करना है, आपने बता देना है कि 10 नंबर पे क्या लिखा हुआ था। तो यहाँ पे मैं बता देती हूँ, यहाँ पे मेरी चीज़ लिखा हुआ था 10 नंबर पे, तो नेक्स्ट पे मैं क्लिक कर रही हूँ। अब वो पूछ रहे हैं आपसे कि आपने आपके तीसरे नंबर पे क्या लिखा, तो इसी तरह आपने बता देना आपके तीसरे नंबर पे क्या लिखा। मेरे तो यहाँ यूज़ लिखा था इसलिए मैं यूज़ पे कर रही हूँ। तो यहाँ पे आपसे 2 से 3 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसके बाद आपको कैरी आउट का जो है ऑप्शन नज़र आएगा, तो आपने सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। Then आपका अकाउंट जो है यहाँ पे बन चुका है। रुकिए, आपने अभी भागना नहीं है, आपको बताऊँगी सिक्योर कैसे करना है। सबसे बड़ी बात है सिक्योर करने की, तो आपने सिक्योर इसे कैसे करना है वो आपको बताऊँगी, अदरवाइज़ जो है आपकी मनी जो है वो अकाउंट से उड़ सकती है। तो आपने क्या करना है, improve fee collector and function calculation bug fix, तो अपडेट आपने कर लेना। मेरे पास जो अभी मैंने किया था वो अपडेट नहीं है तो मैं अपडेट कर लूँगी। Then आपने क्या करना है, आपने my account पे जाना है एंड then आपने यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद पब्लिक अकाउंट मैनेजमेंट पे क्लिक करके आप यहाँ से अपना सारी जो परमिशंस हैं, वॉलेट जो है यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं, बैकअप की स्टोर भी यहाँ पे देख सकते हैं, बैकअप मैनी मोनिक तो यहाँ पे वो भी आप देख सकते हैं, बैकअप प्राइवेट कीज़ भी आप देख सकते हैं। यहाँ से अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे वॉलेट नेम चेंज कर सकते हैं एंड then ब्ला ब्ला जो आप करना चाहते हैं यहाँ से ईजिली कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपने सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आप अपनी करेंसी यहाँ पे कर सकते हैं, नेटवर्क ट्रॉन में जो है मेंटेन कर सकते हैं। सो गाइस, इसी तरह आप अपने अकाउंट को यहाँ से जो है आपने अपनी सारी चीज़ें जो है यहाँ से लिख के रख लेनी है। अगर आप नहीं लिखेंगे तो जब भी आप अपना अकाउंट भूल जाएंगे, इसका पासवर्ड या बाकी चीज़ें, तो आप अपना अकाउंट रिकवर नहीं कर पाएंगे। सो गाइस, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक तो बनता है एंड सब्सक्राइब लाजमी से कर दीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह एक अच्छे टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।